बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Sohail's bad Tech Solo Soft channel की जानिब से आपको वेलकम करता हूँ। C S six fourteen data warehouse perfect solution है और विद एविडेंस है। पहले बात बताता चलूँ, एविडेंस है, एक्सप्लेनेशन दूंगा, एविडेंस दूंगा कि हमारी असाइनमेंट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है। चलें टाइम वेस्ट नहीं करते, असाइनमेंट की तरफ चलते हैं। एविडेंस के साथ बात करेंगे जी। एविडेंस देता हूँ अभी आपको मैं। क्वेश्चन आपको पता है क्या है कि जी एक व्हीकल पाँच वीक में बनती है, कंप्लीशन होती है उसकी पाँच वीक के अंदर। और अगर हमने नाइन्टी, और कंपनी ने क्या किया, ये सिक्वेंशियल एग्जीक्यूशन है, सिक्वेंशियली मतलब पहले एक टास्क हुआ, फिर वो कंप्लीट हुआ, दूसरा, तीसरा, सो ऑन, सिक्वेंशियली हो रहा है, तब पाँच वीक्स लग रहे हैं। अगर कंपनी ने थोड़ा, मैनेजमेंट ने interested in introducing pipeline structure, तो उसने क्या किया, चार स्टेजेस ऐड कर दी, assembling, wrapping, welding and stamping. तो चार स्टेजेस हैं, ये बात याद रखने वाली है। अब उन्होंने पूछा कि स्पीड अप टाइम क्या होगा अगर हमने नाइन्टी व्हीकल्स बनानी होंगी, तो नाइन्टी व्हीकल का स्पीड अप टाइम हमें बताना है। ये हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन सादा सा है। अब एविडेंस की बात कर लेते हैं। ये है जी एविडेंस हमारे पास। आ, ये मैं बताता चलूँ क्या है, आपको पता हो। ये है जी सोल्यूशन फॉर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ये है जी सोल्यूशन फॉर ट्वेंटी ट्वेंटी। उस वक्त ये असाइनमेंट नंबर थ्री थी, तो इस बार हमें टू हो के आई है, सेमेस्टर फॉल ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे सेम क्वेश्चन, अब बात को समझ लेते हैं हम। आ, सवाल समझा दूं मैं आपको। Now your task is to calculate speed up of this pipeline architecture. Question same है हमारा, पाइपलाइन आर्किटेक्चर चाहिए। तो इसका फार्मूला क्या है, ये टी एस होता है, time for sequential execution. T S का फार्मूला होता है टी मल्टीप्लाई बाय एन, मतलब time multi time multiply by number of task. इस क्वेश्चन में टाइम वन सेकंड है या मिली सेकंड है और टास्क थर्टी थाउजेंड है। और टीपी होता है is the time for pipeline execution, तो उसका फार्मूला होता है T plus into N minus one multiply by T over M. Formula आपने देख लिया, तो ये फार्मूला हमने यूज करना है। ये सर का सोल्यूशन है, सर का, तो ये गलत नहीं है। स्पीड अप का formula T S over T P, पहले हम सिक्वेंशियल एग्जीक्यूशन निकालेंगे और उसके बाद हम पाइपलाइन एग्जीक्यूशन निकालेंगे और फिर हमारा आंसर आ जाएगा। अगर अप्रॉक्सीमेटली हुआ तो फिर हम उसको ठीक कर लेंगे। देखते हैं अब हमारे केस में क्या है। ये मैंने उसी तरह से सर का तरीकाकार को अडॉप्ट करते हुए लिख दिया। लेट आप इसको चेंज कम कमी पेशी कर लें।
Let T is the time for sequential execution, TP is the time for time required for one vehicle equal to 5 week. Time required for 90 vehicle मालूम करना है हमें। नंबर ऑफ स्टेजेस एम हमारे पास 4 है। T S time for sequential execution, 5 week में एक बनती है तो 90 व्हीकल 450 वीक में बनेंगी। ओके जी। उसके बाद टीपी क्या था, time for parallel execution, pipeline execution. T plus N minus one multiply by T over M. यहाँ पे क्या है, टाइम, ये क्या है टास्क, ये क्या है टाइम, एम क्या है स्टेजेस। तो 5 plus 90 minus 1 multiply by 5 over 4, 5 plus nine eighty nine multiply by 1.25, इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आंसर आया, इसमें 5 ऐड कर दिया तो ये हमारे पास टाइम निकल आया, टाइम फॉर पाइपलाइन एग्जीक्यूशन निकल आया हमारे पास। अब हमें स्पीड, अब दोनों टाइम है हमारे पास, स्पीड अप इक्वल होता है T S over T P, T S था 450, टी पी है 116.25, ये आया 3.871, ये अप्रोक्सीमेटली बनता है 4, तो इसलिए मैंने लिख दिया speed up equal to 4। Evidence के साथ पहला क्वेश्चन सॉल्व। सेकंड पे चलते हैं, ये भी एविडेंस के साथ है। हमें क्या कहा गया है करने को, क्लस्टर इंडेक्सिंग कहा गया है दो एट्रीब्यूट्स के ऊपर, कौन सी, एक एज और एक डिपार्टमेंट। हमें क्या करना है, जब हम क्लस्टर इंडेक्सिंग करेंगे तो एज को सॉर्टिंग करेंगे, और जब हम डिपार्टमेंट पे क्लस्टर इंडेक्सिंग करेंगे तो सॉर्टिंग करेंगे इसके लिहाज से। इसका मतलब है एज के लिहाज से जब हम क्लस्टरिंग कर रहे हैं तो एक टेबल बनेगा इस कॉलम के लिहाज से, क्योंकि इसकी सर्च सिर्फ एज के ऊपर करनी है उन्होंने। जब डिपार्टमेंट के लिहाज से करेंगे तो दूसरा टेबल बनेगा। मतलब जब एक आपके पास गिवन टेबल हो और आपको कहा जाए कि इसके ऊपर क्लस्टर इंडेक्सिंग करते हैं दो या तीन या चार जितने भी एट्रीब्यूट्स के ऊपर, तो उतने आपको टेबल बनाने पड़ेंगे। ठीक है, ये बात अब मैं आपको आ, सर के सोल्यूशन से समझाता हूँ पहले। सॉरी, सर का सोल्यूशन किधर है, ये है। तो ये सर का सोल्यूशन देखते हैं, फिर आ, मैं हैंड आउट से भी बताता हूँ। ये ये चीज़ हैंड आउट्स में भी गिवन है। ये सेम क्वेश्चन एम्प्लॉय का टेबल है, उसके ऊपर आपको क्या करना है, उसके ऊपर आपको क्लस्टर इंडेक्स मालूम करना है, सॉर्ट ऑर्डर। तो सर ने क्या किया, जो गिवन टेबल था सैलरी के लिहाज से सॉर्ट किया, एक टेबल बन गया। आप गौर कर लीजिएगा, यह एम्प्लॉय आईडी से या कहीं से भी। जब उन्होंने डेजिग्नेशन के लिहाज से किया तो एक अलग टेबल बना दिया। ये देख रहे हैं आप, सॉर्टिंग हो रही है, clerk clerk, computer operator, computer operator और फिर सुपरिटेंडेंट। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको तीन दिए जाते तो आप तीसरा टेबल भी बनाते। एक टेबल के अंदर काम हम नहीं करते, हर एक के ऊपर लदा लदा करते। मैंने क्या किया, ये गिवन टेबल था मेरे पास, ये था जी मेरे पास गिवन टेबल, तो मैंने क्या किया, इसे उठा के ले गया एक्सेल के अंदर।
तो एक्सेल में जाके ये ओरिजिनल टेबल था, मैंने एज के ऊपर रख के यहाँ पे सॉर्टिंग कर दी। ये आपको बता रहा हूँ ताकि आप भी कर सकें। ये डिपार्टमेंट था, डिपार्टमेंट के लिहाज से मैंने सॉर्टिंग कर दी, ये डिपार्टमेंट के लिहाज से सॉर्ट हो गई। यहाँ पे आके मैंने इसका सोल्यूशन लिख दिया कि cluster index on age, age के लिहाज से मैंने इसे तरतीब कर दिया, वो एक्सेल से करवाया, ये डिपार्टमेंट आगे पीछे ही रहा। फिर मैं गया क्लस्टर इंडेक्स ऑन डिपार्टमेंट, तो डिपार्टमेंट के लिहाज से उसे तरतीब कर दिया, क्वेश्चन सॉल्व। अच्छा, अब आ, इसका एविडेंस मेरे पास यहाँ पे भी मौजूद है हैंड आउट्स में, one indexing column at a time, कि एक वक्त में आप एक ही कॉलम के ऊपर इंडेक्सिंग करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमें एज के ऊपर लहदा से इंडेक्सिंग करनी है और टेक्नोलॉजी या जो भी है टेक्नोलॉजी इसके ऊपर लहदा से करनी है। ये इसका सोल्यूशन है, ये हैंड आउट्स में गिवन है। तो ये था जी हमारा सोल्यूशन, मैंने एविडेंस दे दिया है आपको, परफेक्ट है, एक्यूरेट है। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि बाकियों का भी फ़ायदा हो, बाकियों का भी भला हो। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you very much, best of luck, अल्लाह हाफिज़। शिफ्ट।